हेलो गाईज कैसे हैं आप मेरा नम विवेक आप देख रहे है टेकनिकल फेंड और गाईज आज हम बात करने वाले हैं यार जित्ते भी हमारे स्मार्ट फोन ब्रैंड से वो दीरे-दीरे स्मार्ट टीवी के तरफ बढ़ने लग गए है तो गाईज इसी में से नोकिया ने भी अगर हम बात कर लेते हैं इस टीवी के डिस्प्ले की तो आपको इसमें एक अल्ट्रा एजडी 4K का आपको पैनल देखने को मिल जा रहा है एक ग्रेड का आपको पैनल इसमें देखने को मिल जा रहा है अगर विविविंग एंगल के अगर बात मैं कर लेता हूं तो इसमें को 178 degree का viewing angle देखने को मिल जा रहा है जो कि बहुत ही अच्छा है और अगर इसमें brightness के गर बात कर लेता हूं तो guys मैं आपको 300 300 needlessmeat alert brightness का बियुक्त इसमें बहुत ही अच्छा देखने को मिलने वाला है सब्सक्राइब लोगत। वायँ its इसके RAM की तो आपको इसमें 2.25GV का RAM का support देखने को मिल जा रहा है अगर हम बात करते हैं इसके internal storage की तो आपको 16GV का internal support को मिल जा रहा है वहीं अगर हम बात कर लेते हैं इसके operating system की तो guys आपको इसमें android का 9.0 का support देखने को मिल रहा है जो की बहुत ही अच्छा होने वाला है वहीं अगर हम बात कर लेते हैं इसके sound quality की तो guys इसमें आपको मेरे को तो personally इसका sound मेरे को बहुत ही अच्छा लगा क्योंकि आपको इसमें JBL का speaker मिल रहा है 24 watt का with Dolby support के साथ तो guys no doubt sound quality इसका बहुत ही अच्छा होने वाला है guys अगर हम बात कर लेते हैं इस TV के additional features की तो आपको इसमें Google Play Store का support मिल जा रहा है आपको pre-install बहुत सारे application मिल जा रहा है जो कि आपको one keyword से आपका process हो जाएगा आपके remote से जो कि है आपका Netflix, Amazon Prime, YouTube, etc आपको इसमें Google Assistant का भी support मिल रहा है आपको इसमें Chroma Boost का भी support मिल रहा है जिससे कि आपका picture quality का enhancement होता है आपको picture quality अच्छा देखने को मिल जाता है वहीं अगर बात कर लेते हैं इसके connectivity version की तो guys again इसमें Bluetooth जो version आपको देखने को मिल रहा है तो guys 43 इंच आपको आएगा 31,999 का और 55 इंच आएगा आपको 41,999 का तो अगर इस brand को आप other brands से अगर compare करते हैं इस price पे तो guys मेरे को quite good अच्छा लगा है Nokia का यह TV आप मुझे comment section में बताएं guys कि आपको यह TV कैसा लग रहा है आप इसको purchase करना चाहेंगे या नहीं चाहेंगे और guys अगर वीडियो informative लगा हो तो वीडियो को एक like कर दें और चैनल में अगर नहीं है तो चैनल को subscribe कर दें Thank you